नमस्कार दोस्तों, crime tak में आपका स्वागत है। कानूनी कहानी में मैं पूनम शर्मा फिर आपके साथ हाजिर हूँ। आज की कानूनी कहानी में बात करेंगे जूही चावला की, जिन पर कोर्ट ने नाराज होकर 20 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया है। कोर्ट नाराज क्यों हुआ और ये जुर्माना क्यों लगाया, इस पर आपको विस्तार से बताऊँगी। लेकिन उससे पहले जैसे आपसे हम हर रोज रिक्वेस्ट करते हैं, डोनेट कार्ड में आप जो भी हेल्प करना चाहें वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख सकते हैं, कर सकते हैं, क्योंकि कोरोना काल में डोनेट कार्ड आम लोगों की मदद कर रहा है।
डोनेट कार्ड और वॉइस ऑफ slum जुड़कर दिल्ली और नोएडा के स्लम्स में गरीबों को फ्री oxygen supplies provide करने का प्रयास कर रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर डोनेट कार्ड पे अभी डोनेट करें। इन गरीब परिवारों का सहारा बने।
तो वापस लौटते हैं अपनी कानूनी कहानी पर। आज दिल्ली हाई कोर्ट ने जूही चावला पर 20 लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया है और इसके अलावा जो उनकी याचिका थी वो भी खारिज कर दी है। ये याचिका दरअसल ये थी कि 5G जो नेटवर्क है उसे देश में लागू करने से पहले जो सरकार और अलग-अलग डिपार्टमेंट से जुड़े हुए अधिकारी हैं वो ये लिखित में सुनिश्चित करें कि इस टेक्निक के आने के बाद किसी तरह का कोई नुकसान आम लोगों को या फिर जो और जीव हैं या फिर वनस्पति हैं, यानी कुल मिलाकर हमारे पर्यावरण और आम इंसान को इसकी विकिरण का यानी रेडिएशन का कोई असर नहीं होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो आम लोगों के इंटरेस्ट से जुड़ी हुई चीज़ है जिससे हाँ हर आदमी प्रभावित होगा, क्योंकि दूरसंचार के इस युग में सबके पास अपना मोबाइल है। तो ऐसी स्थिति में इस याचिका पर 20 लाख रुपए का जुर्माना खुद जूही चावला पर और उनके साथ जो दो उनके और याचिकाकर्ता थे साथ में, उन पर क्यों लगवाया कोर्ट ने? तो उसका कारण ये है कि हाईकोर्ट जूही चावला से बेहद नाराज था, जिस तरह से उन्होंने इस याचिका को लगाने के बाद और जिस तरह का उनका आगे बर्ताव रहा। कोर्ट ने आज इस याचिका को खारिज करते हुए ये कहा है कि ये सिर्फ पब्लिसिटी के लिए लगाई गई याचिका थी। और आपने दो दिन पहले देखा भी होगा कि दिल्ली हाई कोर्ट में जब इस मामले की सुनवाई हो रही थी तो उस दौरान एक व्यक्ति ने जूही चावला की ही फिल्मों के तीन गाने कोर्ट की सुनवाई के दौरान गाए और इससे कोर्ट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब उस वक्त रही थी, इसकी चर्चा भी काफ़ी हुई। तो ये क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ क्योंकि जूही चावला ने जब इस मामले में सुनवाई शुरू होने वाली थी उससे पहले ही सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम या Twitter पर जो वर्चुअल हियरिंग का लिंक था हाई कोर्ट की सुनवाई का, वो शेयर कर दिया था आम लोगों से और एक वीडियो भी उन्होंने बना के सर्कुलेट किया था कि आप भी इस सुनवाई को सुन सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। अब उसमें हुआ ये कि एक व्यक्ति ने ऐसे ने ज्वाइन कर लिया जो कोर्ट का मजाक बनाने के लिए एक तरीके से पूरी सुनवाई का उससे जुड़ गया और बार-बार तीन बार उसको डिस्कनेक्ट किया गया, तीन अलग-अलग गाने उसने वहां पर कोर्ट की सुनवाई के दौरान गाए। तो एक तो कोर्ट इस चीज़ से बहुत नाराज था कि मीडिया पब्लिसिटी के लिए इसको लगाया गया पिटिशन को, और जो जूही चावला हैं वो इस याचिका को लगाने को लेकर गंभीर नहीं दिखी।
दूसरा कोर्ट का कंसर्न ये था कि जब भी इस तरह की कोई सिविल सूट, दीवानी का मुकदमा दायर किया जाता है सरकार के खिलाफ या सरकार की किसी पॉलिसी के खिलाफ, तो ऐसी स्थिति में सरकार को दो महीने पहले इसको लेकर नोटिस भेजा जाता है, जो भी याचिका लगाना चाहता है व्यक्ति उसकी तरफ से, और उस पर फिर सरकार अपना जवाब उस व्यक्ति को देती है कि वो इस नीति को या पॉलिसी को क्यों लागू करने जा रही है। जैसे जूही चावला ने कहा कि रेडिएशन का खतरा है क्योंकि अभी जो फिफ्थ जनरेशन का ये ब्रॉडबैंड आने वाला है मोबाइल कनेक्टिविटी को लेकर, उसमें बताया जा रहा है कि दो से बीस फीसदी तक जो नेटवर्क की स्पीड है वो बढ़ जाएगी और उसकी वजह से जो टावर हैं या हॉटस्पॉट हैं उसमें जो विकिरण है, रेडिएशन है, वो भी 10 से 100 गुना तक बढ़ जाएगा। तो इससे आम लोगों को खतरा है, वनस्पति को खतरा है, पशु पक्षियों को खतरा है, जीवों को खतरा है। ये तमाम चीज़ें कही गई थी और कहा गया था कि सरकार इसको लेकर क्लियर करे कि इस रेडिएशन से लोगों को नुकसान नहीं होगा। लेकिन जो कुछ जूही चावला ने पिटिशन हाई कोर्ट में लगाई, उससे पहले आपको बताना चाहूँगी कि जब भी सिविल कोई मुकदमा आप दाखिल कर, करते हैं तो सीपीसी यानी सिविल प्रोसीजर कोड जो होता है उसके सेक्शन 80 के तहत आपको सरकार को नोटिस भेजना होता है और उसके बाद फिर इंतज़ार करना होता है कि दो महीने के भीतर सरकार इस पर आपको क्या जवाब दे रही है। इस मामले में ये नहीं किया गया था। जब इस पर हाई कोर्ट ने सुनवाई के दौरान जूही चावला के वकील से पूछा तो उनका ये कहना था कि इस मामले में सीपीसी का जो सेक्शन 80 है उसको कंसिडर ना किया जाए क्योंकि ये इंसानों से जुड़ा हुआ मामला है, ये this is not the matter of rat and pigs, इस तरह का उनका इस मामले में बयान था। लेकिन कोर्ट इससे संतुष्ट नहीं दिखा। कोर्ट का कहना था कि जो प्रोसीजर होता है किसी भी सिविल मामले को सुनने का, वो यहाँ भी शर्तें पूरी होनी चाहिए। इसके अलावा कोर्ट फीस भी जूही चावला की तरफ से पूरी नहीं भरी गई थी और कोर्ट ने आदेश दिया है कि वो फीस जमा की जाए और 20 लाख रुपए का जो जुर्माना है वो तो उन्हें देना ही पड़ेगा। अब दो तीन चीज़ें इसमें और हैं जिसकी वजह से ये जुर्माना लगा और कोर्ट को ये बोलना पड़ा कि जो गंभीरता थी वो इस पूरे मामले में नहीं नज़र आई। जूही चावला की तरफ से जो ये याचिका लगाई गई थी, इसमें हालांकि केंद्र सरकार को उन्हें जो भेजना चाहिए था वो तो किसी तरह का कोई रिप्रेजेंटेशन के लिए लेटर या नोटिस नहीं भेजा गया था, लेकिन 2018 में जिस वक्त महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस थे उस वक्त उन्होंने एक लेटर ज़रूर लिखा था और उस वक्त 5G को लेकर ही उन्होंने कहा था कि ये इस पर विचार किया जाना चाहिए और ये आम लोगों के लिए फाइव जी का आना ठीक नहीं है। आ, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि अब जब जूही की जो याचिका है वो खारिज हो गई है, कोर्ट ने काफ़ी स्ट्रॉन्ग कमेंट इस पे कर दिए हैं, कह कह दिया है कि जूही चावला इस पूरे मामले को लेकर गंभीर नहीं थी, सिर्फ पब्लिसिटी हासिल करने के लिए उन्होंने लगाई। और दूसरी तरफ जूही चावला ये कह रही हैं कि वो सिर्फ अभिनेत्री नहीं है बल्कि पर्यावरणविद भी हैं, उनको फ़िक्र है कि इससे जो वो या आगे वाली और जो जनरेशन है उस पर बहुत प्रभाव पड़ेगा क्योंकि ये रेडिएशन से जुड़ा हुआ मामला है। तो अब ये जो जूही चावला की पूरी लड़ाई है ये अब यहीं ख़त्म हो जाएगी, उन पर जुर्माना हो गया, उनकी पिटिशन खारिज हो गई है, या फिर अब इस मामले में वो फिर इस हाईकोर्ट की सिंगल बेंच के आदेश को अपील में आगे डबल बेंच में भी चुनौती देंगी, ये देखना दिलचस्प होगा। और उसी से साफ होगा कि जूही चावला का फाइव जी को लेकर जिस तरीके से विरोध है वो आगे भी बरकरार रहेगा या कहानी ये अब ऐसे ही पूरी खत्म हो गई है। तो आज की कानूनी कहानी में इतना ही, फिर आपसे सोमवार को मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।